फ्रेंड्स, आप सभी का स्वागत है हमारे इस यूट्यूब चैनल पर। आज हम लोग बात करने वाले हैं कार्यपत्रिका अट्ठारह के बारे में, विज्ञान विषय की है और दिनांक क्या है सात नौ दो हज़ार इक्कीस, ठीक है, class 06 की है, ठीक है। यहाँ पर आपको अपना नेम या अपनी टीचर का नेम लिखना है। इस worksheet को शुरू करने से पहले बच्चों बता दूँ, लास्ट वीक के विनर्स के पास उनका गिफ्ट भी पहुँच गया, उन्होंने अनबॉक्सिंग करी, उसकी वीडियो हमें दी थी, उसे हमने पब्लिश किया हुआ है। यदि आप देखना चाहते हो, ठीक है, तो आप लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया गया है, देख सकते हो या चैनल में जाके देख सकते हो, ठीक है। आपको बता दूं एक बात और, इस वीक भी कॉन्टेस्ट ऑन है जिसमें गिफ्ट आपको दिया जाएगा संडे को, तो यदि आप पार्टिसिपेट करना चाहते हो तो वीडियो को लाइक शेयर सब्सक्राइब कमेंट जरूर करना। चलो देखते हैं बच्चों इसमें क्या दिया गया है। इसमें दिया गया है विद्युत। तो विद्युत क्या है, किसी विद्युत तार या परिपथ की उपस्थिति में विद्युत चार्ज या करंट के प्रवाह को विद्युत कहते हैं। यानी कि विद्युत का मतलब क्या होता है, इसका मतलब होता है एक ऐसा परिपथ या एक ऐसा क्या है क्षेत्र जहाँ पर करंट या चार्ज का क्या हो रहा हो, प्रवाह हो रहा हो, उसे कहेंगे विद्युत, ठीक है। और विद्युत परिपथ में कई अव्यय अवयव उपयोग होते हैं और हर किसी प्रकार का एक चिन्ह होता है, यानी कि कई उपकरण क्या हैं प्रयोग करे जाते हैं और सबका क्या है खुद का एक चिन्ह है। जैसे तार को कैसे दिखाया जाता है, तो याद रखना बच्चों इस तरीके से, ठीक है। इसके बाद है स्विच ऑन की स्थिति को कैसे दिखाते हैं, इस तरीके से। बल्ब कैसे दिखाया जाता है, ये चित्र दिया गया है। इसके बाद क्या है, सेल जो होता है हमारा उसका ये चित्र होता है, और स्विच जब ऑफ होता है तब हमारा चित्र क्या बनेगा, ऐसा बनेगा। और बैटरी का चित्र क्या बनेगा, कुछ इस प्रकार से बच्चों बनेगा। इसके बाद देखो बच्चों क्या है, विद्युत सेल क्या होता है, तो यंत्र जो रासायनिक ऊर्जा को क्या है विद्युत ऊर्जा में बदल देता है। सभी विद्युत सेल के दो सिरे होते हैं, एक होता है धनात्मक और एक होता है धनात्मक सिरा और एक होता है ऋणात्मक सिरा, ठीक है। तो कहने का मतलब है सेल क्या है, सेल रासायनिक ऊर्जा को किसमें, विद्युत ऊर्जा में बदल देता है। और ये दो प्रकार के होते हैं, ठीक है, एक सॉरी इनके दो सिरे होते हैं, एक धनात्मक होता है और एक ऋणात्मक होता है। बैटरी दो सेलों के जोड़ों को क्या बोलते हैं, दो सेलों को जोड़कर क्या है, दो या उससे अधिक सेलों को जोड़कर क्या है बनाई जाती है। और इसमें क्या होता है बच्चों, एक सिरा पे धनात्मक और एक सिरे पर होता है ऋणात्मक चिन्ह, ठीक है। इसके बाद क्या होता है बच्चों, बल्ब। बल्ब एक यंत्र है जिसमें विद्युत ऊर्जा को क्या है प्रकाश में बदल दिया जाता है। और बल्ब में तंतु बल्ब के अंदर क्या होता है, तो याद रखिएगा इसमें घुमावदार पतला टंगस्टन जो है तत्व का तार, यानी कि यहाँ पर होता क्या है बच्चों, ये जो होता है घुमावदार टंगस्टन तार से बना हुआ होता है, तत्व का बना हुआ एक वायर होता है जो दूसरे सिरे के मोटे तार से क्या होता है जुड़ा होता है। जो क्या होता है बच्चों, यहाँ से यहाँ से क्या है एक दूसरे सिरे के मोटे वायर से क्या होता है बच्चों जुड़ा हुआ होता है, ठीक है। इसके बाद देखो बच्चों क्या बोला गया है, कुछ खतरनाक बातें हैं विद्युत को लेकर जिनमें हमें ध्यान देनी चाहिए। जैसे कभी भी विद्युत स्विच या यंत्र गीला होने पर उसे नहीं छूना चाहिए, यानी स्विच या यंत्र गीला हो तो कभी ना छुएं। कभी भी विद्युत तार को नंगे हाथों से नहीं छूना चाहिए, कभी भी क्या है, नंगे हाथों से नहीं छूना चाहिए। कभी भी पतंग उड़ाने से पहले क्या आपको विद्युत तार के पास नहीं उड़ाना चाहिए, देख लेना चाहिए आसपास क्या है विद्युत तार तो नहीं, अगर हो तो वहाँ उड़ाना नहीं चाहिए। कभी भी विद्युत स्तंभ या ट्रांसफार्मर को नहीं छूना चाहिए, ठीक है, यानी स्तंभ यानी जो आपके पाइप लगे रहते हैं, पोल लगे रहते हैं, उनको भी कभी ना छुओ, ठीक है। बल्ब को तभी बदलें जब स्विच ऑफ हो या ठंडा हो गया हो, ठीक है, ये दोनों काम हो गए। चलो देखते हैं बच्चों इसमें क्या दिया गया। इसमें बोला गया है कि सेल के दो सिरों के नाम लिखें। तो सेल के दो सिरे कौन से होते हैं बच्चों? तो देखो यहाँ पर आपको दिख रहा होगा, ठीक है, एक ये देखो धनात्मक और एक ऋणात्मक। तो चलो मैं इनका नाम क्या करता हूँ यहाँ लिख देता हूँ आपको, जिसमें समझ में आ जाए। यहाँ लिख देना धनात्मक, एक है बच्चों ऋणात्मक, ठीक, ये दोनों नाम आप यहाँ लिख देना, ठीक है। यहाँ पर मैं वापस से आपको सर्किल बना देता हूँ बच्चों, ये और ये फर्स्ट का आंसर हो जाएंगे। इसके बाद क्या है बच्चों, इसके बाद देखो इसमें क्या दिया गया है, उन उपकरणों का नाम बताइए जिनमें विद्युत का प्रयोग किया जाता है। तो बच्चों वो उपकरण कौन से हो जाएंगे, एक हो जाएगा टीवी, ठीक, टीवी हो गया। टीवी के बाद आपका बच्चों मोटर हो गई, ठीक है, पानी की मोटर लिख दो इसमें, लिखो पानी की मोटर, ठीक है बच्चों, पानी की मोटर हो गई, टीवी हो गया। इसके बाद क्या है बच्चों, आप लिख सकते हो यहाँ पर एक और चीज़, पंखा, ठीक, पंखा हो गया बच्चों, सॉरी खा में आ का डंडा नहीं होगा, पंखा हो जाएगा, ठीक है। और भी कई उपकरण होते हैं, अगर आप चाहो तो उनको भी लिख सकते हो, बस हम मेरी तरफ से इतना ही है, आप इतने लिख दो, ठीक है, बहुत है। क्योंकि आगे देखो बच्चों क्या दिया गया है, बल्ब में डैश भरी होती है और बल्ब जो है डैश तंतु का बना होता है। तो बच्चों कौन सा उसका बना होता है, तो बच्चों यहाँ पर देखो दिया गया है टंगस्टन का बना हुआ होता है। किसका बना होता है, टंगस्टन का बना हुआ होता है। और इसके अंदर क्या भरी होती है, तो आर्गन गैस भरी होती है। कौन सी, आर्गन गैस। तो चलो मैं यहाँ पर लिखता हूँ, आप देख लेना, ठीक है। तो बच्चों आप क्या करोगे, इसमें लिख लोगे, ठीक है, लिखो टंगस्टन गैस, टंगस्टन तत्व हो जाएगा, ठीक है। और यहाँ क्या हो जाएगा, आर्गन हो जाएगी, ठीक है। यहाँ क्या हो जाएगा, आर्गन लिख लेना आप, ठीक है बच्चों, यहाँ पूरा लिख देना आर्गन, ठीक है, इस साइड तो आपका आर्गन गैस हो जाएगी। आगे देखते हैं बच्चों क्या दिया गया है। आगे आपकी जो worksheet है बच्चों वो क्या होती है, यहीं पर समाप्त होती है। आपको वीडियो कैसे लगी कमेंट कर कर बताना, वीडियो लाइक करना, चैनल सब्सक्राइब करना। धन्यवाद बच्चों। ज़्यादा से ज़्यादा क्या करना, कॉन्टेस्ट में पार्टिसिपेट करने की कोशिश करना, ठीक है। धन्यवाद बच्चों।